फाइनली गैस रेड्मी ने इंडिया पर लॉंच कर दिया है उसका नोट सेरीज का ब्रैन्नी स्मार्टफून रेड्मी नोट 10 और यह स्मार्टफून ने दस्तो फोर्जी भी सिक्टी फोर्जी वाला वेरिन के साथ आता है त्वेल थाउजिन रुपिस के अंदर और त्वेल इस दोनों स्मार्टफून से कौन सा स्मार्टफून बेस्ट रोने वाला है कौन सा स्मार्टफून आपको पर्चेस करना चाहिए यह सब कुछ चानले के लिए एए वीडियो अब लगास तक जुरू देखते रहें हेलो गाइस मैं हुं सँन जोई अब दिग रहे हैं क्वालेटिव की डिजाइन के बारे में गर्सेंपर डिजाइन के तरफ देखा जाए तो मुझे जो बेटर लगा वेगा सुट्रेड मी नोट 10 का डिजाइन क्योंकि स्मार्टफून आता है ग्लास बैक के साथ और स्मार्टफून की पीछे की तरफ को देखने को मिल को अगा कोड़ के मेरा सेट अफ एलेटिफ्लेस और फिंगर्फिन सेंसर और फॉनजाट के तरफ द्रिखा जाए तो यह स्मार्टफून आता है पंच्छों डिस्प्ले के साथ यहूं कि कैसे पर लूक और डिसाइन के मामलें पे तो बिल्कुल बाजी मारता है रेड्मी न टेकनों पोभा ने बहुत बड़ा सा डिस्पेय ओफर कर रहा है लेकिन गास जो स्मार्टफून आता है HD प्लास डिस्प्ले के साथ इसके बाद जान लाता है दोने स्मार्टफून की प्रोसेसर के बारे में गैसे प्रोसेसर के बारे में फिर से बाजी मारता है स्मार्टफून आता है क्वालकम की तरफ से 678 चीपसेट के साथ जो की गौक्टा कोड़ चीपसेट है और दोस्तों एक क्वालकम की तरफ से 6 सीरीज का नया प्रोसेसर स्मार्टफून के अंदर आप बहुत ही आसानी से पपजी मोबाईल फ्रीफैर कॉल अब डिवीटी को ब गेटर गेमिंग्वाफूंस आपको देखने को मैं लेगा रेड़बी नोट 10 के अंदर डिजाइन के मामले में प्रोसेसर के मामले में और दिस्प्ले के मामले में बिल्कुल बाजी मारता रेड़बी नोट 10 लेकिन गैसे हैप स्मार्टफून आता है 6000 अमेज बैटरी के सा और अपर Redmi Note 10 आता है 5000 इमेज बैटरी के साथ और इन्बोक्स आता है 33 वाट का फास्ट जाजर के साथ अगर आपको फास्ट जाजिंग का सापोर्ट चाहिए तो आप Redmi Note 10 के तरफ आ सकते हो इसका जो पाइमारी सेंसर होने वाला है 48 मेगापिक्सल उसी के साथ 8 मेगापिक्सल आल्टरोय लेंस के लिए 2 मेगापिक्सल है देफ सेंसर के लिए और 2 मेगापिक्सल है माइक्रो लेंस के लिए और अपर टेक्नो पोबहात है पीछे की तरफ क्वाट कैमेरा सेटप के साथ इसका जो पाइमारी सेंसर होने वाला है 16 मेगाफिक्सल उसी के साथ टू-टू करके दो सेंसर है और लास्ट जो सेंसर है दोस्तों AI सेंसर बात कर लेते हैं दोनों स्मार्टफून की सेलफी कैमरे के बारे में दोनों स्मार्टफून आता है 4GB, 64GB वाला भीरेंड के साथ उसी के साथ 6GB, 128GB वाला भीरेंड है इसके बात किया जाए दोनों स्मार्टफून की प्रास के बारे में रेडवी Nod X 4GB, 64GB वाला भीरेंड के साथ आता है त्व अर अब है टेकनो फोबा 4GB 64GB वाला भीरेंड के साथ आता है 10,499 रुपीद के अंदर और 8GB 12,499 रुपीज चाहिए यह दोनों स्मार्टफून से कौन सा स्मार्टफून बेस्ट होने वाला है कौन सा स्मार्टफून आपको लेना चाहिए दोनों स्मार्टफून की स्पेसिपिकेशन के तरफ देखा जाये तो दोनों स्मार्टफून का अच्छा स्पेसिपिकेशन ओफर कर रहा है दोनों स्मार प्राइस के सबसे काफी अच्छा का सा स्पेसिफिकेशन ओफर कर रहा है जैसे दोस्तों स्मार्टफून आने वाला है ग्लास बॉड़ी के साथ और स्मार्टफून की पीछे की तरा आपको 48 मेड़ेशल का क्वाट कैमरा सेटप भी देखने को मिल जाएगा सबसे अच्छी ब स्मार्टफून से आपके लिए स्मार्टफून बेस्ट और आपको रेडिमी को पछिस करना चाहिए उमेद करता हूआ आपको वीडियो पसंद अहोगा उमेद कर्ता हूँ मैंने अपका साड आउट कुलियर करा अगर आपको वीडियो परसंद आए तो एक लाइक करना उसी के साथ साथ जो मेर रना है मैं मानो अब इतले किसी यूटिव चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजे और नोटिफिकेसन बेल को आल में क्लिक करिए